Hello my YouTube family, Apna Delicious Food channel में आप सभी का मैं हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो आज मैं बनाने वाली हूँ एकदम सिंपल सी और हेल्थी सी रेसिपी जो कि बहुत ही इजी से बनकर तैयार हो जाती है। तो जिसके लिए मैंने एक Potato, एक गाजर, एक गोभी और एक शिमला मिर्ची, दो बैंगन और एक टमाटर और दो मैंने प्याज और दो दो से तीन मैंने हरी मिर्ची ले ली है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम कढ़ाई को हल्का सा हीट होने के लिए रख देते हैं। फिर उसमें हम एक चम्मच ऑयल डाल देते हैं। क्योंकि मुझे सब्जियां सारी फ्राई करनी है तो इसके लिए मैंने एक चम्मच ऑयल का यूज करूँगी। तो ऑयल मेरा हो चुका है हल्का सा गर्म। तो सबसे पहले हम इसमें अपने आलू ऐड कर देते हैं, क्योंकि आलूओं को हमारे भुनने में थोड़ा टाइम लगता है। तो सबसे पहले हम आलूओं को थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। आलू को हमें दो से पाँच मिनट तक फ्राई करना है। हल्का सा बॉयल हो जाए तब तक हम इनको इनको फ्राई करेंगे। तो ये हमारे लगभग हो चुके हैं फ्राई, इनको हम निकाल लेते हैं। अब हम इसमें अपनी कटी हुई जो गाजर थी वो भी इसमें डाल देंगे, उसको भी मैं फ्राई करूँगी। इसको भी हल्का सा बॉयल होने तक फ्राई करते हैं। दो से पाँच मिनट तक हम इसको भी फ्राई करेंगे। गाजर को भी उतना ही टाइम लगता है जितना कि हमारे आलू फ्राई होते हैं, उतने ही टाइम में हमारी गाजर भी फ्राई होकर तैयार हो जाती है। तो गाजर को भी मैं फ्राई कर कर निकाल लेती हूँ। ये रेसिपी एकदम सिंपल तरीके से बनाकर मैं तैयार करूँगी, एकदम इजी तरीके से आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो ये हमारी गाजर भी फ्राई हो चुकी है। अब हम इसमें अपने कटे हुए बैगन ऐड कर देते हैं। दो से तीन बैगन मैंने ले लिए थे। दो से तीन बैगन को हम हल्का सा फ्राई होने देते हैं, क्योंकि हम बाद में भी इन सब्जियों को पका कर तैयार करेंगे तो हम इनको ज़्यादा नहीं पकाना है, हम इनको हल्का सा फ्राई कर लेते हैं। बस हल्का सा बॉयल होने तक हम इसको फ्राई करते हैं। ये हमारी लगभग फ्राई हो चुकी हैं तो हम इसको भी निकाल लेते हैं। अब हम इसमें अपना कटा हुआ गोभी ऐड कर देते हैं। गोभी और गोभी के साथ में शिमला मिर्ची भी ऐड कर दूंगी, क्योंकि गोभी और शिमला मिर्ची लगभग एक ही समय में पककर तैयार हो जाते हैं। तो ये दोनों चीज़ों को मैं एक साथ फ्राई कर लेती हूँ। तो ये भी हमारे हल्का से फ्राई हो चुके हैं। तो हम अपनी गोभी और शिमला मिर्ची को भी निकाल लेती हूँ मैं। ये भी बढ़िया तरीके से मेरा फ्राई हो चुके हैं। तो अब मैं दो से तीन लौंग ऐड कर देती हूँ। थोड़ा सा मैंने साबुत धनिया का यूज किया है। और इसके बाद मैं दो से तीन मैंने जो कटी हुई हरी मिर्ची थी वो भी इसी में ऐड कर देती हूँ। इनको हल्का सा फ्राई होने देती हूँ। उसके बाद मैंने दो से तीन प्याज काट कर रखी हुई थी, उनको भी मैं इसी में फ्राई कर लेती हूँ। दो से तीन मिनट तक हम अपनी प्याज को हल्का सा गोल्डन होने तक फ्राई करते हैं।
तो अब हमारी प्याज भी हल्के से फ्राई हो रही है। इसको एकदम कलर चेंज नहीं होता जब तक हम इसको ऐसे ही कंटिन्यू फ्राई करेंगे। दो से तीन मिनट तो समथिंग लगते हैं इसको फ्राई होने में। तो ये हमारी प्याज भी हो चुकी है हल्की सी ब्राउन। तो अब हम अपने इसमें सारे सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैंने एक चम्मच हल्दी ली है, छोटी चम्मच है, एक चम्मच आप हल्दी ऐड कर सकते हैं। एक चम्मच मैंने लाल मिर्ची पाउडर लिया है, आधा चम्मच मैं इसमें कश्मीरी मिर्ची ऐड कर दी है और टेस्ट के अनुसार हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। तो इन सारी चीज़ों को हम हल्का सा फ्राई कर लेते हैं, जिससे हमारे सूखे मसाले भी हल्के से फ्राई हो जाएंगे। तो ये हमारे लगभग फ्राई हो चुके हैं। इसमें हम एक टमाटर काट कर रखा हुआ था वो भी इसमें ऐड कर देते हैं। तो टमाटर को भी हल्का सा बॉयल होने देते हैं। मसाला हमारा एकदम भुनकर तैयार हो चुका है। तो जो भी मेरी सारी वेजिटेबल्स मैंने फ्राई कर कर रखी हुई थी वो धीरे धीरे इसमें ऐड करते जाऊंगी। सबसे पहले मैं आलू ऐड कर दूंगी, इसके बाद गाजर और जो भी सारी सब्जी वेजिटेबल्स मैंने फ्राई कर कर रखी हुई थी वो सभी हम अपनी मसाले में ऐड कर देंगे। तो ये हमारी सिंपल सी रेसिपी है, बच्चों को भी आप बना सकते हैं। इस रेसिपी को एकदम सिंपल तरीके से मैंने बनाया है और आप लोग प्लीज़ मेरी वीडियो को फुल वॉच करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना। तो सारी सब्जी मैंने इसमें ऐड कर दी है। तो सब्जियों को मैं पाँच मिनट तक ऐसे हल्का सा ओपन फ्राई करती हूँ। ये हमारी हल्की सी फ्राई हो जाएंगी। जब तक ये सारा ऑयल ऑब्जर्व नहीं कर लेती हम इनको ओपन ही फ्राई करेंगे। अब हम इसको दो से पाँच मिनट के लिए ढक्कन से कवर कर कर रख देते हैं। तो ये हमारे दो से पाँच मिनट हो चुके हैं। तो ये हो चुकी है लगभग फ्राई मेरी। बढ़िया तरीके से मेरी सारी सब्जियां बॉयल हो चुकी हैं और ज़्यादा ऑयली भी नहीं है, एकदम सिंपल तरीके से बनाई है, ज़्यादा मसालों का भी यूज़ नहीं किया है मैंने। तो अब हम इसमें एक चम्मच अपना गरम मसाला ऐड कर देते हैं। तो गरम मसाला भी मैंने इसमें ऐड कर दिया, इसको हल्का सा चला देते हैं। फिर फाइनली चॉप की हुई धनिया मैंने इसमें ऐड कर दी है। हरी धनिया मैंने इसमें ज़्यादा मात्रा में यूज़ करूँगी हरी धनिया से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो फिर मैंने अपनी थोड़ी सी पनीर ले ली थी, उसको मैं मिक्स करके इसी में डाल देती हूँ।
मुझे क्रश की हुई पनीर से इसका टेस्ट और भी अच्छा लगता है, तो थोड़ी सी मैंने इसमें बाद में पनीर का यूज़ किया है। तो ये मैंने पनीर भी डाल दी है। थोड़ी सी मैं इसमें ऊपर से फिर से हरे धनिए का यूज़ करूँगी। तो ये हमारी रेसिपी लगभग बनकर तैयार हो चुकी है। एकदम सिंपल और इजी तरीके से मैंने अपनी रेसिपी तैयार की है। इसमें ज़्यादा चीज़ों का यूज़ नहीं किया है और एकदम सिंपल तरीके से बनाकर तैयार हो चुकी है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलना। चलते हैं फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के।